दोस्तों इन दिनों भारत की चर्चा दुनिया उब्र में ओर रही है क्योंकि भारत दुनिया के सबसे बड़े समिट में से ही G20 के दिक शिदा जो कर रहा है लेकिन दूस्तों एरानी की बात तो ये है कि समिट में भारत का दोस्त देश जापान शामिल नहीं हो रहा है जी यहां दोस्तों जापान ने समिट में शामिल होने से मना कर दिया है ऐसे में भारत के लिए एक बुरी ख़बर है क्योंकि एक तो जापान भारत का दोस्त है और दूसरा एक मेजबान देश के लिए सदस्य देशों को इस समिट में शामिल होने के लिए राजी नहीं करबाना काफी दुख की बात है पर आखिर क्यों किया जापान ने आने से मरा कैसे तूट जाएगी दोनों देशों की दोस्ती क्या पड़ेगा इसका असर दोनों देशों की रिश्टों पर चलिए आये जानते हैं आज की इस वीडियो में दोस्तों इंदरो भारत G20 समिट की अदिक्षिता कर रहा है ऐसे में भारत के लिए एक बड़ा मौका है अपने आपको साबित करने का इसमें इसके लगबख सभी सदस्य देश शामिल हो रहे हैं आपको बढ़ा दें कि इंडिया में आयोजित हो रहा है G20 सम्मेलन की सदस्य देशों में जपान के विदेश मंतरी ने ये कहते हुए दोरा रत करतिया है कि उनके पास संसदी एक काम ज्यादा है आपको बढ़ा दें कि जपान के विदेश मंतरी योशी माशा हायाशी ने इस मीटिंग में शामिलना होकर अपने उप विदेश मंतरी को शामिल होने की बात कही है कि जपान में भी जपान के देश मंतरी के भारत के सम्मेलन में ना शामिल होने का विरोध जताया था। लेकिन फिर भी जपान के मंतरी ने अपने दोस्तों और अपने लोगों के लिए इस बात को भी दरकिनार कर दिया था। लेकिन जब कौड देशों के तीन मार्च को बैठ खड़े करता है चलिए आपको पताते कि क्यों जपान इस मीटिंग में शामिल नहीं हुआ भारत और जपान को हमेशा से खरीबी सहयोग और अच्छे दोस्त के रूप में देखा जाता है लेकिन यूक्रेन पर रूसी अमले के बाद से दोनों देशों के रिलेशन में कुछ प जपान के शामिल नहीं होने की असली वज़ा रूस और भारत की दोस्ती है वहीं जपान ने फैसला ऐसे समय मिलिया है जबकि वह खुद मई महीने में जी सेविन देशों की बैठकाय जुद करने जा रहा है आपको बता दें कि मई महीने में होने वारे जी सेविन समिट में भारत और आस्ट्रेलिया को भी बुलाए गया है ये दोनों देश जी सेविन के सदस से नहीं है लेकिन जपान ने महमान के तोर पर बुलाया है भारत और जपान के रिष्टे हमेशा से काफी अच्छे रहे हैं एशिया में चीन के बढ़ते अग्रेशन की कारण जपान भार भारत की रूस से दोस्ती को लेकर जपान काफी आउनकंफटेबल रहा है जहां जपान ने एक तरफ रूस पर पश्चिमी देशों की तरह से प्रतिवन लगाये हुए हैं वहीं दूसरी और भारत इंटनेशनल फॉरूम्स पर हमेशा ही रूस की निंदा करने से परेज करता माना जा रहा है कि रूस की दोस्ती की वज़य से ही जपान ओठाया से ही जपान के साथ दक्षिंड कोरिया की वदेश मंतरी में आने से में करद्यां कर दिया और इसकी वज़य अपने ड़ूमेस्टिक लाइबिलिटी यानि के देश के लिए अपनी जिम्मेदारी चानिए ये भारत के लिए बड़ा जटका है क्योंकि एक तरफ जहाँ जपान की भारत से काफी अच्छी दोस्ती है वहीं दूसरी तरफ दक्षिन कोरिया भारती अर्त विवस्ता में सबसे बड़े निवविशकों में सीख है जपान के साथ साथ पश्चीमी देशों की तरह दक्षिन कोरिया ने भी रूस फर प्रतिबन लगा रखे है ऐसे में खबर भारत के लिए अच्छी नहीं है इस समिट के बाद क्या भारत और जपान की दोस्ती पहले जैसी रहेगी ये तो वक्ती बताएगा लेकिन चलिए अभी आपको जपान और भारत के रिष्टों के बारे में बताते हैं दोस्तों वैसे तो जपान और इंडिया के रिष्टी ऑफिशली 1952 में शुरू हुए थे लेकिन साल 1911 में जब भारत ने नहीं दिल्ली पे पहले एशियाई खेलों की मेजबानी की तो उसने जपानी ऐसलीटों को अमंतृत किया दिती विश्विद के बाद जपानी जंडा फेराने का ये पहला मौका था जपान और इंडिया के रिष्टे हर अक्षेतर में अच्छे हैं चाहे वो परसनल हो या प्रोफेशनल और खास तोर से प्रदानमंदरी नरेंडर मूदी के बास से दो और भी ज़्यादा चलिए पहले आपको जपान और भारत के प्रोफेशनल रिष्टों के बारे बताते हैं दोस्तों भारत और जपान के बीच डिफेंस और सेक्योर्टी पार्टनर्शिप्स पिछले कुछ सालों में धर्म गार्जियन और मालाबार के साथ साथ कई और तरह की बायलिटरल और मल्टी लिटरल एक्सराइजस से ज़ादा डिवलप हुई है मिलन एक्सराइज में भी जब जपान ने पहली बार पारिसिपेट किया तो उसे दोनों देशों के रिष्टे और मजबूत हुए आपको बदा दे कि धर्म गार्जियन भारत और जपान की डिफेंस फोर्स द्वारा आयजित की जाने वाली एक्सराइज सेरीज है इसके साथ ही जिम एक्स नेवी के लिए शिन्यू मैत्री एर फोर्स के लिए आयजित की जाती है जिब की माला बार संयुक्त राज अमेरिका और आस्ट्रेलिया के साथ की एक्सराइज है जिसमें भी दोनों देश भाग लेते हैं दोस्तो जपान की पहचान भारत के एक अच्छे दोस्त के रूप में तब हुई थी जब जबान ने साल 1990 में भारत को भुगतान संतुलन संकट यानी की बैलेंस ऑफ पेमेंट क्राइस से निकलने मदद की थी और पिछले कुछ सालों में जपान और भारत के बीच आर्थिक संबंदों का लगातार विस्तार हुआ है और उन में मजबूती आई है दोरों देशों के बीच ट्रेट भी बढ़ा है आपको बता दें कि साल 2020 में जपान भारत का बारवा सबसे बड़ा व्यापारिक भागिदार था इसके साथ ही जपान से भारत में डिरेक्ट इन्वेस्टमेंट में भी बढ़ोती हुई है और Financial Year 2020 में जपान भारत का चौथा सबसे बड़ा इंवस्टर था आपको बदा दें कि Financial Year 2021-2022 के दरान भारत के साथ जपान का दोई पक्षिय व्यापार कुल 20.57 बिलियन यूएस डॉलर्स करा था भारत को जपान का निर्याद भारत के कुल निर्याद का 2.35 प्रतिशत था और जपान को भारत के कुल निर्याद का 1.46 प्रतिशत था इन्वस्टमेंट एंड ओडिये वही आपको बदा दें कि पिछले कुस दशिकों से भारत को जपान के Official Development Assistance से लोन मिलता आया है दिल्ली मेट्रो ओडिये के इस्तिमाल के जरीए जपानी सहयों के सबसे सफलोधारणों में से एक है इसके साथ दोस्तों इन दोरो देशों के Personal Relation भी काफी अच्छे रहे हैं थार्प प्रदानमıntरी नरिंडर मोदी और जäपान के पूर प्रदानमıntरी शिंजो आवे साल 2014 में प्रदानमंतरी पत समालने के बाद उनके पहले International दोस्टशो आवे बने पीम मोदी और जपान के पूर पीम शिंजो आवे ने दुनिया के सामने कई बार अपनी दोस्ती का इजार भी किया है आपके बता दें कि मोदी के जपान के पूर पीम शिंजो आवे से दोस्ती तब से है जब मोदी गुजरात के सीम थे जपैन के पूर पीम सिंजो आबे से प्रदान बंतरी मोदी की पहली मलाखाद साल 2007 में होई थी इस समय शिंजो जपैन के प्रदान बंतरी थे इसके बाद मोदी बता और गुजरात के सीम साल 2012 में जपैन की दूसरी आत्रा पर गए थे इस समय शिंजो सत्ता से बार थे लेकिन इसके बावजूद मोदी ने इन से बालकात की मोदी की आत्रा के कुछ समय बाद ही शिंजो फिर से जपैन के बदार मंतरी बने तब मोदी ने ने फोन पर बदाई दी थी गड़तंतर दिवस के मौके पर जब शिंजो 26 जनवरी 2014 को स्पेशल गैस बनकर भारत आए तब प्रोटकॉल की वज़े से गुजरात नहीं जा पाये थे इसलिए मोदी इन से मिलने खुद ही दिल्ली दोड़ाए थे इन दोनों की दोस्ती की वज़े से ही भारत और जपैन के रिष्टे काफी ज़दा गहरे रहे है साल 2014 भारत में आम चनाओ के बाद मोदी देश की बदार मंतरी बने और उन्होंने जपैन की यात्रा की अगस सितंबर के महीने में कूट रनीतिक रिष्टों का खरार लेकर जब मोदी टोक्यो पहुँचे तो जपैन के शाही मेल में पीम मोदी का शांदार स्वागत हुआ था इस यात्रा में कोई प्रोटोकॉल बादा नहीं मना और दोनों नेता हर पल एक दूसरे के साथ रहे दिसंबर 2015 में शिंजो आबे की भारत यात्रा के दुराद उन्होंने प्रदान मंतरी मोदी के साथ उनके संसदिय सीट वारानसी का दौरा किया दोनों नेताओं ने दशाशों में एक घाट पर प्रादना की और गंगा आरती में भी शामिल हुए यहां तक की कुछ समय पहले ही पूर पीएंज शिंजो आबे के निधन के वक्त भी उनके अंतिम संसकार में शामिल होने के लिए प्रदान मंतरी मोदी जपान गए थे बताएं अगर आपको वीडियो पसंद आई तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें